हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आप सबका फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel perfect trading chart में। तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ इन चार stocks के बारे में, जिसमें से फर्स्ट है ireda, सेकंड है एच एल, थर्ड है बजाज हाउसिंग फाइनेंस और फोर्थ है रिलायंस पावर। तो चलिए जल्दी से आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं किसी भी तरीके की कोई टिप नहीं दे रहा हूँ। अगर आपको कोई भी स्टॉक बाय या सेल करना है तो आप अपनी खुद की स्टडी या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेके ही स्टॉक बाय या सेल करें। तो चलिए गाइज़ हम ireda का फटाफट से एक ओवरव्यू ले लेते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या था और जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता दूँ ireda का क्यू टू का रिजल्ट आ गया है। मैं कोशिश करूँगा उसके ऊपर एक वीडियो बनाने की। तो हम बात कर रहे थे पहले लास्ट ट्रेडिंग सेशन का। अगर हम ireda का लास्ट ट्रेडिंग सेशन देखें तो शेयर ओपन हुआ था टू थर्टी एट रुपीज़ पे, हाई गया था two thirty nine point nine zero around two forty, but इसका लो देखोगे तो दो सौ पच्चीस रुपये का गाइस। ओके, तो ओवरऑल ये काफ़ी एक अच्छी नॉर्मल रेंज में चल रहा है कंटिन्यूसली। लास्ट ट्रेडिंग सेशन के पहले देखोगे तो ये काफ़ी उठा था, ग्यारह परसेंट से शेयर ऊपर गया था, दो सौ ग्यारह रुपये तक आया था। तो जिस किसी ने भी उस रेंज में अगर ये शेयर को बाई किया तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। तो गाइज़ अब हम बात करते हैं एच एल के ऊपर। एच एल का अगर आप पहले लास्ट ट्रेडिंग सेशन देख लेते हैं तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ओवरऑल ये एक परसेंट के आसपास गिरा था, बट अगर इसका फाइव डेज़ का आप देखोगे तो यहाँ से जब ये इस रेंज में आया था थ्री हंड्रेड सिक्सटी वन रुपीज़ का, वो इसलिए आया था गाइस क्योंकि एच ई एल को एक काफ़ी ऑर्डर मिला है अच्छा, तो उस वजह से कंपनी में थोड़ी सी स्पार्किंग दिखी। वन, वन डे का चार्ट इसलिए इतना ये डाउन है क्योंकि ओवरऑल अगर आप देखोगे तो मार्केट डाउन हो गया था फ्राइडे को। ओके, तो हमें एक दिख सकता है स्पार्किंग या फिर एक बोलते हैं ना थोड़ा ऊपर जाने के चांसेस हो सकते हैं इसके। ओके गाइस, तो मुझे पर्सनली लगता है कि ठीक है, अगर आप इस रेंज में भी इसको लॉन्ग टर्म के लिए बाय करोगे तो ये थोड़ा तो आपको रिटर्न दे ही देगा अच्छा। तो किस किस को लगता है एच ई एल उनके पोर्टफोलियो में होना चाहिए वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं गाइस। तो गाइस अब हम बात करते हैं बजाज हाउसिंग फाइनेंस के ऊपर। तो पहले तो ये मुझे बताओ गाइस किस किस को लगता है कि बजाज हाउसिंग फाइनेंस इस रेंज में लेके रखना चाहिए फॉर फ्यूचर। ओके, तो जिस किसी को भी ऐसा लगता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकता है। तो हम इसका लास्ट ट्रेडिंग सेशन का पहले चार्ट देख लेते हैं कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका कैसा परफॉर्मेंस था, क्या था।
अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो इसमें ज़्यादा कुछ मोमेंटम नहीं दिखा, ओवरऑल साइडवेज फिर अप्स एंड डाउन से थोड़े। इसकी फाइव डेज़ की चार्ट की बात करें तो फाइव डेज़ में एक अच्छा दिखा इसमें कम जो हुआ था शेयर में, क्योंकि आप सबको पता है ओवरऑल जो मार्केट गिरा था बिकॉज़ जो एफ़ आई हैं उन्होंने अपने फंड को निकाल के चाइना मार्केट में लगाया था, देन रिटर्न चाइना मार्केट से निकाल के इंडियन मार्केट में फंड लाया था। तो ऐसे अप्स एंड डाउन्स मार्केट में होते रहते हैं। तो इन्हीं अप्स एंड डाउन्स में हमें अपॉर्चुनिटी देखनी पड़ती है कि कैसे हम अच्छे stocks जब उन्हें गिर रहे हैं तो हम कैसे उन्हें बाय कर लें। ओके गाइस, तो किस किस को लगता है ये हमें स्टॉक बाय करना चाहिए, फटाफट से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। मुझे तो लगता है कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए ये बाय करके रखना चाहिए स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में। तो गाइज़ अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट स्टॉक के बारे में जो कि है रिलायंस पावर। तो रिलायंस पावर इस टाइम का गाइस सबसे मीन्स बोलते ना टॉपिक चर्चा वाला स्टॉक बन गया है ये। तो रिलायंस पावर के ऊपर काफ़ी लोग डाउट में हैं, जिन्होंने बाइक किया है उनके मन में डाउट चल रहा होगा क्या हमें सेल करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, क्या करना चाहिए। जिन्होंने बाय नहीं किया है उनके मन में होगा कि क्या हमें बाय करना चाहिए for long term, for short term. Okay, तो ये मैं आपको वीडियो के एंड में बता देता हूँ। बट पहले हम इसके लास्ट ट्रेडिंग सेशन का देख लेते हैं कि इसके लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या परफॉर्मेंस दिया था। तो हम पहले इसका फटाफट से लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ था वो परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो गाइस पाँच परसेंट से गिरा था Reliance power around two rupees thirty three पैसा। अगर आप देखोगे तो ये ओवरऑल डाउन साइड में ही गया था, थोड़ा मोमेंटम था, एटलीस्ट डायरेक्ट लोअर सर्किट नहीं लगा था गाइस। ठीक है, अगर लास्ट में देखेंगे तो यहाँ पे इसमें एक लोअर सर्किट लगा था, बट ओवरऑल डे में देखोगे तो एक अप्स एंड डाउन देखने मिला था इसमें। पाँच दिन की चार्ट की बात करें तो सेवन्थ अक्टूबर को ये शेयर लोअर सर्किट पे था, फिर देन नीचे अगेन ही आया, फिर अपर सर्किट पे आ गया, फिर उसके बाद अप्स एंड डाउन इसमें देखने मिला। वन मंथ में अगर आप देखोगे तो वन मंथ में इसने अपने शेयर होल्डर्स को अराउंड 79.82% का रिटर्न दे दिया है, तो काफ़ी अच्छा ये शेयर रिटर्न दे चुका है। सिक्स मंथ्स की बात करें तो सिक्स मंथ्स में तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दे दिया होगा, बट ठीक है, हम इतना लंबा नहीं देखते हैं, हम नॉर्मली बात करते हैं। तो गाइस मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जिस किसी ने इसको बाइक किया है उन्हें थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए। ये शेयर में ऐसा हो सकता है कि मार्केट अप्स एंड डाउन्स की वजह से मोमेंटम देखने मिल रहा हो, थोड़े बहुत हमें देखने मिल सकता है। जो ऑपरेटर होते हैं वो थोड़ा अप्स एंड डाउन्स करते हैं पैनिक सेल करवाने के लिए भी। तो अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया है तो आपको आँख बंद करके इसे रखना चाहिए होल्ड। ओके, बट आपके मन में अगर डाउट आ रहा है, आपके पास ज़्यादा हेवी क्वांटिटी है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, आपको प्रॉफिट है, तो आप पार्शियल प्रॉफिट बुक करके सेफर साइड से आधा पैसा साइड में कर सकते हो और आपका आधा पैसा इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म।
जिन्होंने बाय नहीं किया है गाइस तो मैं उन्हें सजेशन दूँगा अभी आप एंट्री बनाने की कोशिश मत कीजिए इसमें। हालाँकि ऊपर जा सकता है नो डाउट बट कल को आपने बाय किया, उसके बाद ही नीचे आ गया तो तो इसीलिए गाइस हाँ आप अगर आप थोड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो शॉर्ट टर्म शॉर्ट इन्वेस्टमेंट आपका फाइव थाउज़ेंड सेवन थाउज़ेंड जिसका आपको लग सकता है कि हाँ इतना मैं ब्लॉक कर सकता हूँ मेरे पैसे को फॉर लॉन्ग टर्म तो आप बाय कर सकते हो नो डाउट क्योंकि रिलायंस पावर जो है वो डेप्ट फ्री कंपनी बन गया है। ठीक है गाइस और बीच में भी जो न्यूज़ आया था कि जो हमारे अनिल अंबानी जी है, वो कुछ बॉन्ड्स के थ्रू इसमें और फंड रेज कर रहे हैं। रिलायंस पावर ऑलरेडी जो है वो थर्मल एनर्जी और विंड एनर्जी के ऊपर फोकस कर रही है रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी ताकि और ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी अच्छी जनरेट हो सके। के तो मेरे हिसाब से मोस्टली सब पॉजिटिव न्यूज़ है रिलायंस पावर के लिए। तो अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना है तो आप थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करके रख सकते हो और जिनके पास ये है वो होल्ड कर सकते हो तो थोड़ा टाइम के लिए और आप खुद का एक एसएल बना के चलिए। अगर आपको लग रहा है शेयर नीचे आ रहा है तो आप एसएल के हिसाब से आप इसको सेल कर सकते हो। ओके गाइस तो आज की वीडियो मेरी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो, आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो मेरे थ्रू तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जो शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हो। मैं आपको ऐसी ही अच्छी वीडियोस के साथ मिलता रहूँगा। Okay guys so bye bye good night.
Thank you for watching. Like, comment, and subscribe.